आप इस तोर पर भी समझे कि बंगाल में हिंदू हो या मुस्लिम हर कोई परिवर्तन चाहता है और तारकेश्योर में आयुजित प्रियाम मुदी की रली में बड़ी तादात में मुस्लिम महिलाएं भी पहुंची थी जिन्हों ने खूल कर कहा कि बंगाल को दीदी से चुटकारा चाहिए क्योंकि दीदी ने पिछले दस सालों में कुछ नहीं किया रपोर्ट देखिए मुस्लिम महिलाएं भी घर से निकल कर प्रदान मंत्री मोदी को सुने आ रहे हैं क्या नाम है आपका चामिला बेगम अधी जी को सुने आ है आप मोदी चुना है आप बीजेपी को बीजेपी कर रहे हैं हम बीजेपी कर रहे हैं और आगे भी खड़ते रहेंगे दीदी तो कह रहा कि मुसलमान लोग खाली टीमसी को बोटते होस्साल को मुसलिव जीक्षो पाद से कुझरतम सब्सुना करता है होसा अच्छा लगता है क्या य४ कर्चा लगता है और आटीदी मुझा है में अच्छा लगता है मम्ता दीदी या मोदी जी मम्ता दीदी या मोदी आपको मोदी ने कुछ नहीं किया कुछ भी नहीं किया हमारे लिए सिर्फ और सिर्फ हमारा इस्तेमाल किया इसलिए हम बदलना चाहते हैं ये कहना है मुस्लिक महिलाओं का कवित पाठी जी मीडिया तारकेश्वर बंगाल अब हुगली में पियम मोदी की जनसभा हो निये रमन हमारे सयोगी हुगली से जुड़ गए रमन तारकेश्वर की सभा में पियम नरिंद्र मोदी ने बंगाल के विकास की बात की ममता दीदी पर निशाना साधा हुगली में क्या खास रहने वाला है देखे बिल्कुल और ये लगाता प्रदानमंद्री मोदी की जो रैली ए उसमें देख सकते हैं आप किस तरह से भीड जमा हो रही हैं किस तरह से लगाता लोग यहां पर आ रहे हैं और ये सारे के सारे कारे करता है जो तारकेश्वर की रैली थी उसमें भी बड़ी संक्या म पूँशे थे और यह सारी जो तस्वीरें आप देख रहे हैं कुछ इसी तरह प्रधान मंतिरी की हर रहे ही में कुछ इसी तरह का नजारा होता है बड़ी संक्या में कारे करता यहां पहुँचते हैं और प्रधान मंतिरी मोधी पश्रिम बंगाल को अच्छी तरह से समझते है और इसलिए वो ही मुद्दे उठाते हैं जिनका उन्हें पता है सीधा असर होने वाला है और किसान के मुद्दे की बात करते हैं और साथ ही साथ हो ये भी कहते हैं कि जो आईश्मान योजना है उसका फायदा पश्रिम बंगाल में नहीं होने दिया जायद दीरी पढ़ती नहीं है क्योंकि अगर वो उसको यह लागू होने देती और बंगाल का कोई आदमी दिल्ली में बिमार पढ़ता तो उसे वहां भी इलाज मिलता तो यह जो तस्वीरें आप देख रहे हैं लगातार प्रदानमंत्री की रैली में इस तरह की तस्वीरें बेहत आम हो गई है और यह वही पशिम बंगाल एंवरा की जब मैं पिछला विदान सब्सक्राइब कर रहा था तो यहां पर बीजेपी का जेंड़ा तक नहीं दिखता था यहां पर एक पोलिंग एजेंट तक नहीं मिलता था लेकिन इस वक्त तस्वीरें आप देख रहे ह कि यहां पर वे सारे बारतिय जन्ता पार्टी के गारे करता है जो कि जैशी राम विल्कुल रमन और जिस तरह से आपने अनुभव का कि आप जो पहले विदान सब्सक्राइब को कवर करने की गए थे वहां पर तस्वीरें कुछ और होती थी आज तस्वीरें कुछ और हैं यहीं से बातों को आगे बढ़ाएंगे रमन आपका बहुत शुक्रिया तमाम तस्वीरें अपने दर्शकों तक पहुचाते रहेंगे